Hey guys, welcome to our channel oneday exam preparation. चलिए देख लेते हैं कल दिन भर के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। पहला प्रश्न, विश्व महासागरीय दिवस वर्ल्ड ओशियंस डे 2020 की थीम क्या है? सही जवाब है option number 1, innovation for a sustainable ocean, एक सतत महासागर के लिए नवाचार। यह 8 जून को मनाया जाता है और इसकी शुरुआत 2008 से हुई थी। जी हाँ, 8 जून 2008 को ये पहली बार मनाया गया था और इसका उद्देश्य है महासागर में होने वाले प्रदूषण को रोकना और उसके लिए लोगों को जागरूक करना यानी कि अवेयर करना। अगला प्रश्न देख लेते हैं, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी कि वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे किस दिन मनाया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3, 7 जून को। जी हाँ, 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है और सबसे पहले ये जो मनाया गया था संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा दिसंबर 2018 में मनाया गया था और इसका उद्देश्य है खाद्य सुरक्षा के प्रति लोगों को जागरूक करना। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत में गूगल क्लाउड का वरिष्ठ निदेशक मीन्स सीनियर डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4, अनिल वल्लूरी। जी हाँ, अनिल वल्लूरी को भारत में गूगल क्लाउड का वरिष्ठ अधीक्षक नियुक्त किया गया है। इससे पहले ये नेट ऐप में भारत और सार्क परिचालन इंडिया एंड स्पेस ऑपरेशंस के अध्यक्ष थे। और अगर गूगल क्लाउड की बात करूं तो Google cloud platform data storage की सर्विस प्रदान करता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इसरो ने स्पेस सिचुएशन अवेयरनेस और एस्ट्रोफिजिक्स के क्षेत्र में सहयोग के लिए किसके साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? सही जवाब है Aryabhatta research institute of observation sciences, option number 3। जी हाँ, इन दोनों ने मिलकर ही 4 जून को एक एमओयू साइन किया है और इसका जो उद्देश्य है मैं एक दो पॉइंट आपको बता देती हूँ। अंतरिक्ष के कचरे से भारतीय सैटेलाइट को बचाना और अंतरिक्ष में मौसम का अध्ययन करना। और अगर इसरो की बात की जाए तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है the Indian space research organisation, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर मीन्स 1969 को हुई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किस राज्य में वेस्टर्न कोल्ड फील्ड्स अस्सा कोयला खदान का उद्घाटन किया गया? आंसर है ऑप्शन नंबर 1, महाराष्ट्र। जी हाँ, महाराष्ट्र में 6 जून को नागपुर में इस कोल माइन का उद्घाटन किया गया है और उद्घाटन भी वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे उनके द्वारा किया गया है और इसमें लगभग 334 करोड़ रुपयों का निवेश किया गया है और इससे एक अनुमान है कि, अ, प्रतिवर्ष 1.5 मिलियन मीट्रिक टन कोयले का उत्पादन होगा।
और इससे लगभग 550 लोगों को रोजगार भी मिल सकेगा। और अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, जैसे मैंने अभी बताया, उद्धव ठाकरे हैं, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं और राजधानी है यहाँ की मुंबई। अगला प्रश्न देख लेते हैं। स्वस्थ और ऊर्जा कुशल इमारतें, healthy and energy efficient buildings नामक पहल किसके द्वारा शुरू की गई है? सही जवाब है option number three, both one and two, means EESL energy efficiency services limited and USAID US agency for international development. और इसका जो उद्देश्य है कार्यस्थल को स्वस्थ और हरियाला बनाना है, मीन्स वर्क प्लेसेस को हेल्दियर और ग्रीनर बनाना। और अगर EESL की बात करें तो इसका जो, इसकी जो स्थापना है वो 2009 में हुई थी। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है और यूसेड का जो मुख्यालय है वो वाशिंगटन डीसी में है और इसके संस्थापक हैं जॉन एफ कैनेडी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर यानी कि 5 जून को किस राज्य में सबसे बड़े जैव विविधता पार्क यानी कि बायोडाइवर्सिटी पार्क का उद्घाटन किया गया? सही जवाब है इसका ऑप्शन नंबर टू, उत्तराखंड। जी हाँ, उत्तराखंड में एक बायोडाइवर्सिटी पार्क का उद्घाटन किया गया है और इस पार्क का जो नाम रखा गया है उत्तराखंड वन अनुसंधान विंग जैव विविधता park, means Uttarakhand forest research wing biodiversity park. ये 18 एकड़ में बनाया गया है और इसमें 500 विभिन्न प्रजाति के पौधे लगाए जाएंगे और 40 सेक्शंस होंगे यानी कि अनुभाग होंगे जो विभिन्न पर्यावरणीय विषयों पर केंद्रित होंगे। और अगर उत्तराखंड की बात की जाए तो यहाँ के जो सीएम हैं यानी कि मुख्यमंत्री हैं वो हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य और यहाँ की जो राजधानी है वो है देहरादून। और अभी गैरसैंण को भी इसकी राजधानी बनाने की बात चल रही है, तो हो सकता है कि फ्यूचर में उत्तराखंड की दो राजधानी भी हों। अगला प्रश्न देख लेते हैं। कोविड नाइन्टीन के समय में सुरक्षित ऑनलाइन शिक्षा नामक पुस्तिका किसके द्वारा विकसित की गई है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि यूनेस्को और एनसीईआरटी, इन दोनों ने मिलकर ही ये बुकलेट डेवलप की है और इसको जो लॉन्च किया है वो किया है मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल ने। इसका जो बेसिकली उद्देश्य है वो आपको पता होगा कि आजकल ऑनलाइन एजुकेशन चल रही है, कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हो गई है, स्कूल्स बंद हैं, कॉलेज बंद है, तो ऑनलाइन ही एक ऑप्शन रह गया है। तो इस बुकलेट के जरिए ये बताया जाएगा कि टीचर्स और स्टूडेंट्स को जो साइबर अटैक्स होते हैं, साइबर बुलिंग्स होती हैं, उनसे कैसे बचना है, मीन्स डूज एंड don't. और अगर एनसीईआरटी की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है national council of educational research and training, means राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद।
अगला प्रश्न देख लेते हैं। किस राज्य ने दसवीं से लेकर मेडिकल और पॉलिटेक्निक सहित पोस्ट ग्रेजुएट स्तर तक के सभी प्रवेशों को 2020 और 21 के लिए बिल्कुल मुफ्त कर दिया है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन। जी हाँ, ये जितने भी आ, इसमें लेवल्स बताए गए हैं, यानी कि टेंथ हो गया और मेडिकल की पढ़ाई हो गई, पॉलिटेक्निक हो गया, ग्रेजुएशन हो गई, तो इन सभी में जो प्रवेश होंगे 2020 और 21 के लिए वो बिल्कुल मुफ्त होंगे, क्योंकि आपको पता है कि कोरोना की वजह से सब पर ही एक बहुत बुरा प्रभाव पड़ा है, तो बच्चों की पढ़ाई इस पे असर ना हो कोई, तो इसके लिए असम सरकार के द्वारा ये एक इनिशिएटिव लिया गया है। और अगर हम असम की बात करें तो इसके जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं सर्बानंद सोनोवाल, राज्यपाल हैं जगदीश मुखी और राजधानी है दिसपुर। और इस योजना का जो घोषणा की गई है वो असम के शिक्षा मंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा इनके द्वारा सात जून को की गई है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। किस संस्थान के छात्रों ने सस्ती और कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित यानी कि artificial intelligent based test kit COVID 19 की टेस्ट किट विकसित की है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर चार, आईआईटी हैदराबाद। जी हाँ, आईआईटी हैदराबाद के स्टूडेंट्स ने एक कोविड 19 टेस्ट किट डेवलप की है और इसके जो रिजल्ट्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे आए हैं और इसमें बोला जा रहा है कि 20 मिनट में ही इसके रिजल्ट्स मिल जाते हैं। और अगर हैदराबाद की बात आ गई है तो मैं बता देती हूँ ये तेलंगाना में है और तेलंगाना आपको पता है पहले आंध्र प्रदेश और तेलंगाना एक ही राज्य थे, लेकिन 2 जून 2014 नोट कर लीजिए, 2 जून 2014 को तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बन गया। अब वहाँ के जो सीएम है वो है के चंद्रशेखर राव और गवर्नर हैं तमिलिसाई सौंदरराजन। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you, stay healthy, stay safe.